सो गाईज विलकम टू अलशे हो अप यहां पर बता देता हूं मैं माईग ले की आँ ना कुछ ले की आयों जहांपर मैं वाकआउट करता हूं डेली साम को ठीक है साम और सुभए दोनों टाइम आता हूं मैं समझता हूं अपना यह भी जरूरी है सो वीडियो कोई ना एजूकेशनल होने वाला है ना कुछ भी सो मैं आपको बता दू कि क्या यहां पर बात करने वाला है थोड़ा समय मुझे आप सभी से एक सजेशन चाहिए ठीक है सो प्लीज बताना एंड आपको जो भी डाउट्स बनते हूं बैसे क्ली मैं आपको दिखा प्लॉकिंग वाले ही ठीक है और देन उसके बाद मगी मुझे एक भाई आप सभी से डाउट पूछना था यह तो ठीक है अपना फ्लैग कि इससे देख के थोड़ा एक अलागी मोटिवेशन आता है कि हाँ ठीक है जब वाकोट पूसप करते क्रांचेश करते एवरीटिंग सो उसके रिकार्डिंग भी कभी वीडिव बनाएंगे कल हम लोगों ने यहां पे सफाई की मैं मेरा भाई और यहां पे जो जो आते रनींग के लिए सबी लोगों मिलके अपनी जगह मतलब अपनी जगह क्या है यहां पे एक्ससेज व्गेरा करते हैं डिफिनेटलिटी इसा होता है, especially मैं भी अभी सूजू उस पर आया हूँ और रणिंग का टाइम हो रहा है, सामको मैं वीडियो लग बड़ शे वजे कर रहा हूँ, मुझे एक चीज पूछ रहे हैं आप सभी से, जैसे बताना आप सभी, कभी भी आप एर फोर्स पर जाते हो, एर फोर्स पर यूनिक मतलब समझ रहे हो, जैसे मेरी, जब हम पेपर देने जाते हैं, तो मेरी मॉम मुझे वो तीलक लगा देती हैं, और कहती हैं कि अच्छे से पेपर दे क्या ना, बेस्ट आप लग, पता लगा, चीनी खिला दी, कहती ही मीठा खा के जाना जी है, अब दही तो है नही जब कभी भी एक्जाम देने जाते हो, तो आपकी ममी, आपकी सिष्ट, अमिस, आपकी मदर, आपकी सिष्ट, आपके फादर, या आपकी कोई भी, ठीक है, एक्जाम जाने से पहले कुछ यूनिक बताओ, ये कुछ चैलेंजिंग टाइप में होने वाला है, आँगे एक दो प्लीज आप कॉमेंट में कॉमेंट करके बताना कि आपकी मदर, फादर, और जो भी करते हो, आपको बेस्ट आप लग, एवरीधिंग, सो प्लीज बताना, मैंने अपना बता दिया, और वक आउट रिगोर्डिंग, कैसे पुछ अप, कैसे स्कॉइट, कैसे आपका आपका यहां से मैं अपना रेनिंग स्टार्ट करते हैं, यह अपना लक्ष, यहां पर लक्ष और गो लिखा हुआ है, और ऐसा ऐसा कुछ, ठीक है, सो डिफिनेटली बताना, और अभी मिलता हूं भी नेक्स्ट डूड फिजिक्स इंग्लिस के प्रैक्टिस सेट के साथ में, यहां कुछ भी बात करते हैं, बाबाई, टेक किया